नमस्कार, एनजीएन के खास शो लोक संवाद में आपका स्वागत है। मैं अजीत, कैमरामैन हनीफ सिंधी के साथ आज हम आए हैं पांचा तालाब गार्डन में। पांचा तालाब गार्डन की जो थीम है वो पांच तालाब हैं। एक तालाब है पीछे जो अभी तक सूखा था, बरसात के पानी के कारण वह कुछ भर गया है, लेकिन पानी गंदा है, तेज बदबू है, काई है। ये जो रैकिंग ट्रैक है वो अनबाउंस है। आप इस पे दौड़ने की कोशिश करेंगे तो आपके नीचे कहीं भी गिलहरी आ सकती है। हम कुछ लोगों के साथ बात करने की कोशिश करेंगे कि उनका अनुभव इस गार्डन को लेके कैसा है। एक अच्छा गार्डन बनाने से ज़्यादा मुश्किल काम होता है उसको संभालना, उसको उसकी देखरेख करना। हमारे साथ कुछ लोग हैं। सर, आपका नाम क्या है?
हमारा नाम सर हीरा भाई है।
सर, इस गार्डन में क्या समस्या है?
समस्या तो यहाँ अभी जैसे एक दो साल से बहुत है। वो जो गार्डन टूटा है एक साल से, वो गए साल से टूटा था, अभी वो रिपेयर नहीं हुआ है। और जैसे कभी कभी तो ये गटर के पानी है ना, वही अंदर घुसा था। ये अभी जो बारिश का पानी नहीं है, बारिश का पानी कैसा होता है, अभी आप एक चक्कर लगाए हम लोग यहाँ से, तो हमारे स्वास्थ्य के लिए तो हमको तकलीफ होता है, कितना बदबू लगा रहा है। तो कॉरपोरेशन वाले क्या देखते हैं। और यहाँ सफाई के बारे में आप दिखाइए, कैमरा लगाइए, यहाँ जहाँ दिखता है देखिए, देखिए वो देखो रोज़ का सफाई होने वाला है। तो यहाँ जो आदमी जितने रहते हैं तो उतने होते नहीं हैं। तो सफाई भी देखो, आप, आप कैमरा भी घुमा दीजिए, जहाँ जहाँ वो बैठे के देखिए कितने साल से ये गार्डन है, तो उसमें बैठने का है कि ये, ये जो सीनियर सिटीजन आते हैं तो वहाँ दूर से नहीं जा सकते, तो यहाँ अभी ऐसा गंदा रहता है तो कम आते हैं। तो ले तो अगर ये साफ़ सुथरा रहता है तो बहुत अच्छा रहता है, हमको बहुत अच्छा लगता है।
हमारे साथ एक और सर है, सीनियर सिटीजन है। सीनियर सिटीजन सुबह सुबह गार्डन इसलिए आता है कि उसको ताज़ी हवा मिले, घास में चलना हो जाए, उसकी एक्सरसाइज हो जाए और उसका एक मन बहल जाए, उसको लोग मिले। लेकिन यहाँ की जो परिस्थिति है वो बता रही है कि गार्डन हमने बना दिया है, आगे आपका नसीब जाने। सर, आपका नाम क्या है?
रामेश्वर प्रसाद सिन्हा।
सिन्हा साहब, आप कितने साल से इस गार्डन में आते हैं?
हम यहाँ के रहने वाले नहीं हैं, हम झारखंड के रहने वाले हैं, लेकिन इधर छः सात महीना से लड़का के यहाँ आए हुए हैं तो घूमने आते हैं इधर में।
यहाँ क्या समस्या है आपको?
तो यहाँ समस्या है कि बहुत जैसे ये सब गंदगी रहता है, पैर में चलते हैं नंगे पाँव तो लगता है कहीं कहीं पत्थर वगैरह, ये सब साफ़ सुथरा नहीं है उतना।
वो पानी का, इस गार्डन का स्मेल आता है, वो गटर का।
हाँ, स्मेल आता है, वो तो पानी तो एकदम गंदा है, मतलब उस बगल के किनारे से जब घूमेंगे तो स्मेल स्मेल आता है, वो स्मेल बर्दाश्त नहीं होता है।
ये शहर केवल शहर और शहर की संपत्तियाँ जो हैं, ये केवल संपत्तियाँ नहीं हैं, ये आपके ब्रांड एम्बेसडर हैं। सर है, वो एक्सरसाइज कर रहे थे, हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। सर, आपका नाम क्या है और इस गार्डन में क्या समस्या है?
मेरा नाम P S I C K Parmar retired. बगीचे में तो साफ सफाई जो पहला जो लड़का था ना, ये बहुत अच्छा साफ सफाई करता था और कुत्ते को भी भगाते थे, थे और बगीचा में क्या है, जब जहाँ जहाँ वो सूख जाता था वहाँ पानी बानी छांटते थे। लेकिन ये जो नया आया है ना, वो क्या करता है, वेला तो आता है लेकिन कहीं भी बैठ बैठ जाते हैं। अभी जो कहीं दिखाई नहीं देता, वो चौकीदार दिखता है, चौकीदार है क्या यहाँ घूमता है और किसी को कुछ काम हो तो भी करता है। लेकिन ये जो सफाई कामदार है ना, ये सब घूमता है। ये, ये पहला तीन लड़का था ना, ये बहुत अच्छा था, ये बगीचे को साफ सफाई रखता था और वहाँ सूख जाता था, पानी भी वो छांटता था और क्या करता था, ऐसा कुत्ता बुत्ता आता था वो बगीचा में हंग जाते हैं तो ये भी करते थे। लेकिन ये दूसरा नया आया है ना, ये तो चाय पानी करता है पीछे बराबर, और ये खास साफ सफाई नहीं करता।
ये पानी का एक बड़ा स्मेल आता है,
हाँ हाँ, ये भी एक प्रॉब्लम है। ये क्या है कि ये जब सोसाइटी का किसी का गंदा पानी आता है तो अंदर सब मच्छर उसका ब्रीडिंग होता है और ये आजू बाजू सोसाइटी को भी परेशान करता है। इसमें ये क्या है कि इसका कचरा बचरा साफ करके कोई गटर का पानी नहीं आवे, ऐसा भी म्यूनसिपाल्टी को ये सब सुविधाओं करनी चाहिए। बगीचा अच्छा है, सब आजू बाजू सोसाइटी वाला चलने आते हैं, कोई बीजी दूसरा माथाकूट नहीं है।
ये ज़मीन अनबाउंस है, आप इस पर ट्रैकिंग नहीं कर सकते, दौड़ नहीं सकते, क्यों?
हाँ। ना ऐसा धीरे धीरे दौड़ सकते हैं। ज़मीन तो पहला थोड़ी ऐसी थी, अभी तो क्या है सब पब्लिक ऊपर चलती है ना, तो ये सब अच्छा हो गया है बराबर। लेकिन ये सफाई का काम काम काज थोड़ा है, और ये जो ब्लॉक डाला है ना, ये पूरा वो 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 साइड पर ये ब्लॉक डाल देवे तो भी अच्छा है, कारण कि चौमासा में कोई ऐसा में बारिश होती है, मावठा होता है तो कीचड़ हो जाता है। तो ये ये जो ब्लॉक डाला ना, ऐसा सब ब्लॉक डाल देवे ना तो भी अच्छा है। बगीचा तो अच्छा है, बहुत मज़ा ही आता है नज़दीक में, पर ये कि मच्छर का ब्रीडिंग है, गंदा पानी भरा जाता है ना, तो इसलिए मच्छर पैदा होता है।
ये एक बड़ी बात है, यदि आपकी संपत्ति में मच्छर पैदा हो, गंदगी हो, तो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन आपको दंड करती है। लेकिन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की संपत्ति में मच्छर हो, गंदगी हो, गटर का पानी तालाब में आए तो उसको देखने वाला कोई नहीं है। हमारे साथ एक और सर है, सर हम आपसे बात करना चाहेंगे। आपका नाम क्या है?
हितेश ओझा।
आप यहाँ ओझा साहब कब से आए हैं?
हम हर रोज आते हैं काफ़ी।
इस गार्डन में बड़ी समस्याएं क्या हैं?
समस्या तो कोई ठीक नहीं, लेकिन ये बैठने के लिए जो रखे ना बाकड़ा, वो सब बढ़िया नहीं है। ये बूढ़े लोग को तकलीफ होती है। ऐसा खड़ा हो गया लेकिन बार बार काउंसिलर कॉरपोरेटर को बोला तो अभी कुछ होता नहीं है। अच्छा वो बाकड़ा डाले तो ठीक रहे तो શું ये सीनियर सिटीजन वाले बैठ सके आराम से चल के। और ये पानी भर जाता है ना, इसमें गटर का पानी बारी बारी आता है ना तो बास बहुत आती है। तो इसमें कोई दवा के डाले कि कोई ऐसा ट्रीटमेंट करे ना तो अच्छा रहे। बैठते हैं तो बहुत दुर्गंध आती है। ये दो समस्या है, बाकी तो सब ठीक है।
अहमदाबाद का सबसे अच्छा गार्डन कौन सा है आपके लिहाज से?
हम हम तो इधर आते हैं, बाकी वो आगे भी यहाँ बना है वहाँ वहाँ मकर मकरबा, वो भी अच्छा है। वहाँ बहुत बढ़िया है, इससे ज़्यादा अच्छा है, सफाई जब अच्छी होती है।
गार्डन बना लेना बड़ी बात नहीं है, उस गार्डन को संभाल लेना बड़ी बात है। सफाई कर्मी की नियुक्ति की गई है, लेकिन वो अपने काम नहीं कर रहे। काउंसलर के पास बजट है बेंच के लिए, लेकिन वो अपना बजट खर्च नहीं करना चाहते। ये एक बड़ी समस्या ये है। गटर का पानी तालाब के पानी में मिले, ये क्या है? बेसिक इंजीनियरिंग का भी, यदि आपके घर का पानी बाहर आए तो महानगर पालिका आपको दंड करेगी।
कॉरपोरेटर भी आते हैं, उनको भी बताया, लेकिन कुछ होता नहीं है। जो ये वो है ना तो अच्छा है, बाकी सफाई ठीक होती है, पूरा स्टाफ नहीं है सफाई के लिए, दो तीन आदमी है, पूरा स्टाफ नहीं है। इसके जिम्मेदारी लेने तो अच्छा रहे।
अंकल का ये कहना है स्टाफ की कमी है, लोग कम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगल बगल नीचे की घास की कटिंग भी एक लंबे समय से नहीं हुई है, घासें बता रही, क्योंकि घास की कटिंग होती तो एक इक्वलिटी होती है, समानता होती
हाँ, ये कटिंग कटिंग होनी चाहिए, कटिंग होनी चाहिए। और यहाँ पे बैठने के लिए जगह भी जो आप वीडियो में देख सकते हो, देखो ये सब बाकड़े टूट गए, वहाँ भी कुछ नहीं होता है। ये दो समस्या है, ठीक है, thank you.
Thank you. हमारे साथ एक और वाकर हैं, हम उनसे पूछेंगे, वो नंगे पाँव यहाँ चलने की कोशिश कर रहे थे, वो अपने दोस्तों के साथ चलने आते हैं। सर आपका नाम क्या है और आप यहाँ कब से आए हैं?
अ, मेरा नाम है मिस्टर राकेश वाघेला और मैं करीबन यहाँ दस साल से गार्डन में वॉक कर रहा हूँ। और यहाँ की समस्या तो बहुत गवर्नमेंट के लिए है और कहीं ना कहीं गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर के साथ या किसी के साथ कुछ मिली हुई है, इसके वजह से कुछ काम हो नहीं पा रहा। यहाँ पे जो कर्मचारी जो लोग होते हैं, साफ सफाई वाले, जो यहाँ पे तीन लोग काम कर रहे हैं अभी तक, जो करीबन इतना बड़ा गार्डन है, यहाँ पे करीबन कम से कम पाँच या छः होने चाहिए, अभी तक है नहीं। जो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर है वो खुद उसकी कमाई कर रहा है या कर्मचारी का शोषण कर रहा है, वो पता नहीं चल रहा है। शोषण करने के बाद भी कर्मचारी जो होते हैं उनको बहुत दबाया जा रहा है। वो बहुत अच्छे लोग हैं, तीन भी काम कर रहे हैं, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, पर उनका शोषण हो रहा है। क्योंकि यहाँ पे ये इतना बड़ा गार्डन है, पांच मजदूर होने चाहिए, इससे बजाय तीन मजदूर से काम करवा लिए। और यहाँ का जो बाकी का जो माहौल है तुम आप देख रहे हो, जैसे वॉल बना हुआ है, वॉल अभी करीबन डेढ़ या सा, डेढ़ साल हुआ है वॉल का, पूरा पूरा वॉल नया बना हुआ था। वो सब हालत देख लीजिए आप, जो कि वॉल की हालत तुम देख रहे हो अभी पूरा गिर गया है। और पूरा बाउंड्री के अंदर भी ऐसा है। और तलाई का पानी भी बहुत गंदा आ रहा है, तो वो भी जान रहे हैं, बोले कहाँ से गंदा पानी आ रहा है, बराबर है। तो फिर भी फिर भी दिक्कत हो, हो रही है। तीन जन जो मजदूर जो काम कर रहे हैं वो अच्छे काम कर रहे हैं, वो ऐसा नहीं है, वो पानी की समस्या है। यहाँ पे मजदूर बोलते पानी नहीं आ रहा है, तो क्या करें, पानी की समस्या है। पानी यहाँ पे गार्डन में पानी नहीं दे रहे, पानी की ऐसी हालत है। यहाँ पे पानी है फिर भी ये लॉन को पानी नहीं मिल रहा है। पेड़ जो है सूखे हो गए। अभी बारिश की वजह से क्या हुआ, ये थोड़ा हरा भरा आपको दिख रहा है, तो इसके वजह से आपको अच्छा लगता है। अब वो जो उनकी समस्या है वो मजदूर को खाली पीनी भुगतनी पड़ती है। और बाकी का क्या है माहौल, अभी जो हम लोग जो आते हैं गार्डन के अंदर, वो यहाँ पे क्या खुली हवा लेने आते हैं, तो खुली हवा के अंदर भी क्या हमारे को ये सब सामना करना पड़ता है। और कई जगह पे हम मजदूर से घर्षण भी नहीं कर पाते, क्योंकि मजदूर जो होते हैं उनका काम करते रहते हैं, उनको क्या है फ़ोटो भेजना होता है, भेज देते, वो लोग करते रहते, ऐसा कुछ नहीं है। और हम ऐसा चाहते हैं यहाँ पे ये गार्डन के अंदर अच्छी तरह से साफ़ सफाई हो, कॉन्ट्रैक्टर अच्छा होए तो किसी की सुने। यहाँ पे पेन यूज भी नहीं बना हुआ है, वो भी अंदर गंदा पानी है, बहुत गंदगी मारी है, ऐसी हालत है। अब हम तो देख रहे, आप भी देख लीजिए, आप ये जो है ये आप कुछ ना कुछ करके भी ये मोदी सरकार या किसी भी सरकार को भेजिए तो इससे यहाँ पे यहाँ का कुछ उद्धार हो सकता है।
ये आप देख सकते हैं, एक गुस्सा है लोगों के मन में और गुस्सा से ज़्यादा चिंता है। टूटी दीवारें हैं, कुत्ते आते हैं, आप वॉक कर रहे हो, पीछे से एक कुत्ता आपको दौड़ा ले, आपकी हालत क्या होगी आप समझिए। आप ताज़ी हवा के लिए आते हैं, बदले में आपको गटर की गंदगी मिलती है और वो जो तेज़ गंध है यकीनन वो झेलना बहुत मुश्किल है, स्वास्थ्य के लिए भी वो हानिकारक है। घास की कटिंग नहीं है, जगह जगह बाकड़े टूटे हैं, दीवार टूटी है, लाइट इशू है, घास के लिए पानी नहीं है। घास कहाँ से सींची जाए, जबकि महानगर पालिका पूरे शहर को पानी देती है, लेकिन उसके अपने गार्डन के लिए पानी की कमी है, ऐसा लोगों का कहना है। हम कुछ और लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे, हम देखेंगे कि आखिर उनका क्या मानना है। मेरे साथ एक सर है, वो मैट बिछा के योग कर रहे थे। हमने उनसे कहा कि हम आपसे बात करना चाहते हैं। उनने कहा हम बात करेंगे लेकिन हम गलत नहीं बोलेंगे। और डेमोक्रेसी की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि जो भी जिसका ओपिनियन है उसकी वैल्यू होनी चाहिए, उसका रिगार्ड होना चाहिए। सर, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम मुकेश चौधरी है, मैं एक योगा टीचर हूँ। जैसा कि सर ने बताया कि गलत नहीं बोलूँगा, गलत नहीं बोलने का मेरा रीज़न है कि इसकी क्या बुराइयाँ हैं या क्या कमियाँ हैं वो नहीं बोलूँगा मैं। गलत बोलने का मतलब किसी के बारे में या किसी चीज़ के लिए गलत बोलना नहीं था। देखिए, अपन सोसाइटी में रहते हैं या गार्डन में अगर अपन रेगुलर आ रहे हैं तो उसके अंदर कमियाँ निकालना नहीं है। अगर आपको कहीं पे कचरा दिखता है या कुछ दिखता है तो अपन उसको उठा के दूर करो या साइड में रख दो या डस्टबिन में डाल दो। दूसरे या एएमसी की कमी निकालना या किसी एक डिपार्टमेंट की कमी निकालना नहीं है। Thank you.
ये सबसे अच्छा सकारात्मक भाव है कि सरकार के सामने रोना नहीं रोइए, महानगर पालिका को दोष नहीं दीजिए, आप उसमें क्या योगदान कर सकते हैं वो कीजिए। एक शिक्षक और योग शिक्षक इसी तरह से सोचता है तो समाज बदलता है। लेकिन शिकायत करना भी नागरिक का अधिकार है, क्योंकि वो चुनता उनको इसलिए है कि वो उसकी देख रेख करे। हमारे साथ युवाओं का एक समूह है, वो वॉक के लिए आए हैं, फ़ोन पे बात कर रहे थे। हमने उनको कहा कि भाई रुक जाओ, हम आपसे बात कर लें, तो उनने अपना फ़ोन काटा है। तो महत्वपूर्ण लोग हैं। सर, आपका नाम क्या है?
कैलाश कैलाश प्रजापति।
प्रजापति साहब, आप कब से इस गार्डन में आते हैं?
पिछले आठ नौ सालों से।
नौ साल से आए हैं, मतलब आपने इस गार्डन का बनना और बिगड़ना दोनों देख लिया।
हाँ।
इस गार्डन की बड़ी समस्या क्या है?
बड़ी समस्या एक जो पानी भरा रहता है वही एक चीज़ है, बाकी सब सही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। और एक्चुअली अच्छे से मेंटेन भी होता है अभी।
पानी का स्मेल एक बड़ा इशू है, और आप कहे अभी अच्छे से मेंटेन हो रहा है, मतलब पहले तो इससे भी खराब हालत रही होगी।
नहीं, ख़राब नहीं, वो अच्छे से पहले से मेंटेन हो रहा है। ऐसा नहीं है कि पहले मेंटेन नहीं हो रहा था, मेंटेन हो ही रहा है। पहले सिर्फ पानी की एक समस्या है जो स्मेल आ रही है।
पानी की समस्या है। आपका नाम क्या है?
हरिश्चंद्र।
हरीशचंद्र भाई, क्या आपको इस गार्डन में सबसे अच्छा क्या लगा? निगेटिव बात तो बहुत हो गई।
अच्छा जो साइड साइड में पेड़ है ये थोड़ा अच्छा लगता है लेकिन जो बाकी है गार्डन से हट करके पानी का मेन है कि अभी सुबह में मॉर्निंग के लिए वॉकिंग के लिए आते हैं तो वो उसका गंदगी सबसे ज़्यादा है। और क्या है कि उसमें पता नहीं कहाँ से कचड़े वाले पानी और आता है उसमें स्मेल और बढ़ जाती है। उसको कम से कम बाहर जाना चाहिए इस तालाब के अंदर तो नहीं आना चाहिए। ये है ये थोड़ा बहुत बड़ा समस्या है। बाकी पेड़ पौधे है वो यहाँ पे थोड़ा बहुत अच्छा लगता है। साफ़ सफ़ाई के लिए है ये अच्छा है। हाँ बाकी ये बाउंड्री है तो ये सब अब पहले से है मैं तो यहाँ पे अभी दो, दो साल से ही हूँ तो उतना अब उसके पहले का हमें नहीं पता है।
बाउंड्री दो साल से टूटी है
टूटी है जब से आ रहे हो तब से टूटी है तो उसकी अब उतना फैसिलिटी नहीं है उसमें।
तो इनने उम्मीद भी छोड़ दी है कि ये बनेगी। ठीक है यार, जाने दो, टूटी है टूटी है।
हाँ अब वो तो कोई बात नहीं है लेकिन बाकी इन्वायरमेंट सही है पानी का सबसे बड़ी प्रॉब्लम।
कुत्ता यहाँ दौड़ा लेता है।
क्या?
अब मुझे एक सज्जन कह रहे थे कि आप वॉक कीजिए, दीवार टूटी है तो कुत्ते आ जाते हैं।
नहीं वो तो कभी कभी आते हो तो गली वाले हैं तो कभी कभी आते हैं बट वो उतना परेशान करते नहीं बट एक दो आ जाते हैं अब टूटी है तो वो तो आएंगे ही।
दरवाजे से दरवाजे से भी आएंगे।
हाँ दीवार टूटी है तो कुत्ते तो आएंगे, उनको पता नहीं है कि अभी महानगर पालिका को नोटिस नहीं हुआ है।
रो हाँ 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 तो ठीक है।
उनको तो जहाँ से गेट मिलेगा वहाँ से आएंगे।
हाँ यही है।
तो आपने देखा, एक गार्डन बनाना बड़ी बात नहीं है, एक कोई प्रोजेक्ट बनाना बड़ी बात नहीं है। जो पब्लिक प्लेस होते हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन की पहचान होती है, उस शहर की पहचान होती है, क्योंकि उसमें तमाम जगह के लोग आते हैं, रिलेटिव जाते हैं, गेस्ट आते हैं, और वो आपके शहर का ओपिनियन जो बनाते हैं वो आपके पब्लिक प्लेसेस के आधार पे बनाते हैं, पब्लिक सिस्टम के आधार पे बनाते हैं। और यकीनन इस गार्डन की जो हालत है वो ना तो गुजरात की साख के लिए अच्छी है, ना अहमदाबाद की पहचान के लिए अच्छी है। समस्याएं छोटी-छोटी हैं, लेकिन वह बड़ी इसलिए हैं क्योंकि किसी की दिलचस्पी नहीं है उस समस्या को हल करने में। यदि टूटी हुई दीवार है तो वो बन सकती है। गड्ढे का पानी तालाब में आए, यह शर्मनाक है। आप सोचिए कि आप सुबह घर से निकले हैं ताज़ी हवा खाने के लिए और बगीचे में आते ही आपको एक बदबूदार स्मेल आती है आपकी नाक तक। आपके मानसिक स्थिति क्या होगी, आप किस हाल में वॉक करेंगे। टूटा हुआ बेंच, कुत्तों से मुकाबला करने के लिए आपको तैयार करती है वो दीवार कि दौड़ सकते हो तो दौड़ो, पीछे हम हैं। ये तमाम बड़ी चिंता है, बड़ी समस्या है, लेकिन लोगों की आदत पड़ गई है व्यवस्था के अनुरूप ढलने की। उनको लगता है कि ठीक है, जो है कम से कम कुछ तो है, ना से बेहतर कुछ। हमारे साथ और कुछ लोग हैं, हम उनके साथ बात करने की कोशिश करेंगे। सर, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम हुआ शत्रुघ्न मिश्रा।
मिश्रा जी, इस गार्डन की हालत तो बड़ी गंदगी है महाराज।
देखिए, गंदगी तो है, लेकिन इसमें गंदगी के साथ साथ प्रशासन और आम पब्लिक की भी जो है इसमें दुर्बलता है। एक के कारण ऐसे देखिए, गटर
अरे गटर से पानी आ रहा तालाब में, उसमें पब्लिक क्या कर लेगी?
देखिए, गटर से आ रहा है, सही बात है, लेकिन गटर में कुछ डाल देना ये भी तो पब्लिक की अहमियत बनती है। जैसे मैं बतला रहा हूँ उसमें, तब है कि प्रशासन ध्यान नहीं देती है।
अरे महाराज, आपके घर से एक गिलास पानी बाहर गया ये एसएमसी वाला दंड फाड़ के जाता है।
हाँ, लेकिन क्या है कि यहाँ पर देखिए पूरे गटर जो है ये म्यूनसिपैलिटी की कमजोरी है कि जो यहाँ पर गटर बनाए हुए हैं तो जान के जब कि पार्क है और वहाँ पर आपने जो है सो उसके गटर के पानी का ही की है, उसको शुद्धिकरण की कोई व्यवस्था नहीं है।
है? हाँ,
ये जो है सो म्यूनसिपैलिटी वाले को होनी चाहिए, अहमदाबाद की जो प्रशासन है उनको ध्यान जाना चाहिए। लेकिन लोगों की जहाँ तक पहुँच क्या है, लोग कंप्लेन करते हैं लेकिन सुनवाई नहीं होती। तो वहाँ पर लोग क्या करेंगे, तो वो अपने अनुसार से ढलना शुरू करते हैं, जो आना होता है आते हैं, कुछ क्षण रहे गए, ये होते हैं घूमने के लिए।
दीवार टूटी हुई है, एक दीवार बनाने में कितना लगता है? दो साल से दीवार टूटी है।
देखिए, दो ये दीवार दो साल से नहीं पाँच साल से है।
ओह,
ये दो साल की नहीं पाँच साल से मैं दिख रहा हूँ, मैं करीबन दस बरस से यहाँ आता हूँ। हम ये सभी आदमी आते हैं, कंप्लेन भी जो करना होता है करते हैं, लेकिन उससे कोई सुनवाई होती नहीं है। इसीलिए ये लोग समझते हैं कि बड़े चीज़ों को देखिए छोटी चीज़ की होती रहेगी। जैसे घर में युवा पीढ़ी जो है सो अपने को समझते हैं, बुजुर्ग की कोई कदर नहीं होती है। उसी तरह से जो है सो अभी जनता की जो स्थिति में है कि चलो भाई ऊपर चलो, नीचे की तरफ देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। मकान बनता है लेकिन उसका नींव जो है कमज़ोर हो, उसकी ध्यान नहीं दी जाती है।
बेंच टूटा है, कभी आप लोग बात किए काउंसलर से या एएमसी को कंप्लेन किए?
देखिए, हम लोगों ने बार बार जो है सो ध्यान दिलाया, लेकिन अच्छा हो जाएगा, हो जाने के भी जो कितनी समय लगेगी उसकी कोई जो है एक्टिविटी नहीं मिलती है कि कब होगा नहीं होगा उसका कोई ठिकाना नहीं है। जैसे योजना बनती है हर इलेक्शन के टाइम में कि ये काम हो जाएगा वो काम हो जाएगा, पब्लिक राह दिखे, उसके बाद कोई जैसे उसकी ये नहीं होती है। इसलिए लोगों का भी ध्यान क्या है, अपना आए चले जाते हैं।
सबसे बड़ी समस्या ये है कि आप शिकायत कर कर के थक जाइए और फिर बाद में एक आपकी मानसिक स्थिति बन जाती है कि कुछ होना है नहीं, जो है उस पर काम चला लो और या तो आना बंद कर दो।
अब कोई भी आदमी अपने घर में तो गार्डन बना नहीं सकता, घर में तालाब बना नहीं सकता, घर में वॉकिंग ट्रैक बना नहीं सकता, तो उसके पास दो ही रास्ते हैं, या तो वो इसी हाल में अपने को ढाल ले या तो आना बंद कर दे। महानगर पालिका ने तय किया है कि हम तो कुछ करने वाले नहीं, तुम्हें जो करना है कर लो। तो फैसला लोगों के हाथ में है कि उनको आना है कि नहीं। कम से कम मिश्रा जी के कहने का लफ्ज़ लुआब यही था। क्यों मिश्रा जी?
सही बात है। वो बात तो मेरा कहने का उद्देश्य वही था कि आप अपना जो है सो अगर अपने में एक्टिविटी कीजिए, और नहीं तो उनके ऊपर है तो जब कभी ध्यान देंगे तो देंगे।
मैं
जैसे आकाश की बारिश होती है, जब हुआ तो वर्षा, उस पर कोई कंट्रोल नहीं होती है। तो यही जो है सो है यहाँ की व्यवस्था का है।
आपका नाम?
दाना बेमन नाम। सर जी, पहले तो आपका कॉन्ग्रेचुलेशन बहुत खूब खूब धन्यवाद है कि आप हमारी जो डिफ़िकल्टीज है उसको उजागर करने के लिए आप चैनल वाले और फोटोग्राफर इधर आए हैं, आपका बहुत बहुत आभार है। हम सब लोग इधर आते हैं, कई सालों से आते हैं, करीब पंद्रह साल से आते हैं, पर अभी तो करीब करीब दो तीन साल से ये पानी इतना गंद दुर्गंध आती है कि जो जो हम हमारे जो पर्पज़ है इधर आने का, तो अच्छी हवा लेने का, थोड़ा ऐसा हेल्थ हमारी इम्प्रूव करने के लिए, मगर उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इतनी गंध आती है कि even unable to this breathe, इतना इतनी गंध आती है। आपको भी इधर गंध आती होगी। इधर कई साल कॉर्पोरेटर लोग भी चलने मॉर्निंग वॉक में आते हैं, उनको भी हमने कई बार कंप्लेंट की है, मगर कोई इसका इम्प्रूवमेंट हुआ ही नहीं है। Okay, thank you.
Ahmedabad के लेक व्यू गार्डन की तरह एक और गार्डन अपनी उपेक्षा का शिकार है। उपेक्षा महानगर पालिका के अधिकारियों की है, कर्मचारियों की है, जनप्रतिनिधियों की है। हालात इतने खराब हैं कि पार्षद भी आते हैं लेकिन वह भी इस गंदगी को दूर नहीं कर पा रहे। प्रशासन से ज़्यादा लोगों की शिकायतें यहाँ के जनप्रतिनिधियों को लेके है और अब तो सालों से हाल ऐसा है कि लोगों ने उम्मीद भी छोड़ दी है कि कुछ बदलाव होगा। टूटी दीवार, बदबूदार पानी, असमान घास, चूहे, कुत्ते, यह सब मिलके जो सवाल खड़े करते हैं वह कहीं ना कहीं महानगर पालिका की काबिलियत पर काला धब्बा है, दाग है, चिंता है, परेशानी है और सबसे बड़ी बात उनकी लापरवाही है जिसका खामियाजा अगल-बगल के लोग उठा रहे हैं।
हम फिर मिलेंगे किसी एक नए गार्डन में, एक नई जगह पे, नए मुद्दे के साथ आपकी बात पहुंचाएंगे सत्ता के कानों तक, ताकि उस पर कुछ अमल हो सके। आपको हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा, इसकी राय हमें कमेंट्स बॉक्स में दीजिए और साथ ही हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं अजीत, कैमरामैन हनीफ सिंधी के साथ पांचा तालाब गार्डन से Ngn news के खास शो लोक संवाद के लिए।